आप सभी श्रोताओं का स्वागत है हमारे इस नए एपिसोड में। आइए आज हम सभी बालों को लंबा करने के बारे में जानते हैं कि किन बातों का अगर हम ख्याल रखते हैं तो हमारे बाल लंबे और घने हो जाएंगे। वैसे तो हमने कई एपिसोड आपके लिए समस्या के लिए बनाए हैं, जिसमें से एक बहुत ही अच्छा हमारा एपिसोड था कि खान पान के द्वारा कैसे अपने बालों को लंबा करें और मजबूत बनाएं, झड़ने से रोकें। वो एपिसोड हमारा बहुत ही अच्छा था। आइए आज हम जानते हैं, वो इंटरनल के लिए था कि अंदर से आप खान पान को सही करके बालों को कैसे हेल्दी रख सकते हैं। पर कुछ एक ज़रूरतें ऐसी हैं जो कि बाहर से भी आपको करनी ज़रूरी हो जाती हैं, क्योंकि पोल्यूशन इतना होता है, आप बाहर जब जाते हैं तो पोल्यूशन की वजह से आपके बाल गंदे हो जाते हैं। तो इस समस्या से निजात पाने के लिए भी आपको कुछ ना कुछ करना ही पड़ता है। इसी कड़ी में आज आइए हम जानते हैं कि किन किन बातों का ख्याल रखना होता है हमें बालों की बाहरी खूबसूरती के लिए, क्योंकि हमने बताया था सबसे बेहतर है कि आप खान पान से बालों को हेल्दी बनाइए, लेकिन बाहरी सफाई भी बहुत ज़रूरी होती है। तो सबसे पहले बालों को जब भी धूप वगैरह में जाएं तो ढक के रखें और उनकी साफ़ सफाई रखें। बालों को अच्छे से आ, कभी भी जैसे सोडा हो गया, सर्फ हो गया, ऐसे केमिकल्स बालों पर ना लगाएं, ज़्यादा केमिकल्स का प्रयोग ना करें। और बालों को अगर आप धूल में जा रहे हैं, धूल मिट्टी की साइड जा रहे हैं, तो कैप लगा करके रखें, यानी कि ढक करके रखना ज़रूरी हो जाता है। लड़की हो या लड़का, हर किसी की चाहत होती है कि उसके बाल घने और खूबसूरत हों। केमिकल युक्त शैम्पू के इस्तेमाल से भी बाल झड़ने लगते हैं, लेकिन अगर इनकी अच्छे से देखभाल की जाए तो इनको झड़ने से रोका जा सकता है। बहुत कम लोग जानते हैं कि इसमें किन किन चीज़ों का इस्तेमाल करिए तो सही रहेगा। आइए आज हम बताते हैं आपको। बालों के लिए सबसे अच्छा होता है कि जब धूल मिट्टी से बाल गंदे हो जाएं तो नींबू से धोइए। किसी भी शैम्पू या साबुन से धोने के बजाय आप नींबू का रस निचोड़िए बालों पर और बालों में अच्छे से उंगलियों से उसको मलिए, ताकि नीचे से जितने भी डैंड्रफ होंगे बालों में वो गायब हो जाते हैं। इसके लिए और भी कुछ कर सकते हैं आप, जैसे लहसुन को लेकर के ग्राइंड कर लीजिए और उसका पेस्ट बना लीजिए। उस पेस्ट में नींबू निचोड़ दीजिए और बालों के जड़ों में हल्के हाथ से, फिंगर से मसाज कीजिए। आप पाँच से दस मिनट तक मसाज कीजिए। इसके बाद धो लीजिए उसको, नहा लीजिए और पानी से धोने के बाद वापस आप नींबू निचोड़ करके लगा लीजिए बालों को और फिर धो लीजिए। अगर आप सप्ताह में ये काम दो दिन करते हैं और लगातार कुछ दिनों तक करते हैं, जब भी आपके बालों में लगे कि डस्ट है, डैंड्रफ है, गंदगी है, तब आपको ये करना होगा। इसके अलावा आप ज़्यादा जानकारी चाहते हैं कि और बालों को हेल्दी कैसे रखा जा सकता है और लंबा कैसे किया जा सकता है, तो हमारे ही चैनल पर दिए हुए दूसरे एपिसोड को सुनिए, जिसमें कि हमने आपको बताया है कि किन किन चीज़ों को खाना ज़रूरी होता है अगर आपको अपने बालों को हेल्दी रखना है और लंबा बनाना है तो। इसके साथ साथ ही हम आपसे आज के लिए इजाज़त चाहते हैं। अगली बार जुड़ेंगे कुछ और महत्वपूर्ण जानकारियों को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।